Hello students, welcome to my channel. My name is CA Arun. This video is specifically for those students जिन्होंने अभी अभी CA Inter का ग्रुप वन का एग्जाम खत्म किया है। जो स्टूडेंट्स बोथ ग्रुप दे रहे हैं, ये वीडियो को छोड़ो, चुपचाप पढ़ाई में लग जाओ। अभी तक आपको और चार पेपर देने हैं, सो आपकी जर्नी लंबी है। सो आते हैं जो बच्चे अभी अभी ग्रुप वन का एग्जाम दे चुके हैं। I know थोड़े एग्जाम टफ आया था, थोड़ा ऊपर नीचे हुआ है, इंस्टीट्यूट ने अपना ट्रेंड चेंज किया, बट कोई बात नहीं। अभी भी मुझे लगता है कि इस बार पासिंग परसेंटेज हर बार से ज्यादा होने वाला है। सो, आपका एग्जाम्स खत्म हो चुका है, अब आप सोच रहे होंगे कि अब आपको क्या करना चाहिए। इफ आप भी उन कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स में से है जिसको नहीं पता कि आफ्टर द एग्जाम क्या करना है, तो please do listen to me till the last. And if आपको ये वीडियो फ्रूटफुल लगे तो प्लीज लाइक तो कर ही देना यार, प्लीज इतना तो बनता है, हम तुम्हारे लिए इतना कुछ कर रहा है, एफर्ट डाल रहा है, तो आप लोग मेरा वीडियो जरूर जरूर लाइक कीजिए, ठीक है। एंड अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, कमेंट करना। अब क्या करना है हम लोगों को, एग्जाम्स खत्म हो चुका है, क्या करें? जो बच्चे जिन्होंने सिर्फ फर्स्ट ग्रुप का एग्जाम दिया है, बिना टाइम वेस्ट किए उनको ग्रुप टू का पढ़ाई स्टार्ट कर देना चाहिए। Yes, you are hearing right. आपको बिना टाइम वेस्ट किए ग्रुप वन का पढ़ाई हो चुका, ग्रुप टू का पढ़ाई स्टार्ट कर देना चाहिए। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं? आपको लग रहा होगा अभी तो पेपर खत्म हुआ है, थोड़ा रेस्ट तो बनता है, रिजल्ट तक का वेट कर लेते हैं, रिजल्ट पॉजिटिव आएगा then we will start. If result negative आ गया तो क्या करना है? So what if result positive आया तभी भी आपको ग्रुप टू देना है, इफ रिजल्ट नेगेटिव आया तभी भी तो आपको एग्जाम देना है। एग्जाम देने के लिए आपको स्टडी से कनेक्टेड रहना जरूरी है। इसीलिए मैं बोल रहा हूं आपको कि बिना टाइम वेस्ट किए आपको आपकी ग्रुप टू की क्लासेस स्टार्ट कर देनी चाहिए। जो बच्चा सेल्फ स्टडी करना चाहता है वो सेल्फ स्टडी स्टार्ट कर दे, बिकॉज ग्रुप टू में आपके पास दो थ्योरेटिकल पेपर है, आप एक पेपर को उठा के डेली बेसिस पे पढ़ना स्टार्ट कर सकते हैं, एंड दो प्रैक्टिकल पेपर है। एंड जो बच्चे क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं बिना टाइम वेस्ट किए आपको क्लासेस ज्वाइन कर लेना चाहिए। Your gap between the study and rest period should be of maximum four to seven days. इससे ज्यादा गैप आप लोग मत लो, बिकॉज एक बार आपने पढ़ाई से कंटिन्यूटी छोड़ दिया and it will be very much tougher फिर से अपन पढ़ाई का ट्रैक में आ पाए। सो आपको समझ में आया कि अभी अपने को क्या करना है, बिना टाइम वेस्ट किए पढ़ाई में लग जाना है। अपना रिजल्ट पॉजिटिव आएगा तभी भी ग्रुप टू देना ही है, रिजल्ट नेगेटिव भी आया तो हम उस सिचुएशन में होने चाहिए कि हम लोग नवंबर में बोथ ग्रुप दे सके। बिकॉज आप जो बच्चे नवंबर में देने वाले हैं उनको तो ये टेंशन भी नहीं है कि न्यू स्कीम में क्या आने वाला है क्या नहीं होने वाला, बिकॉज आप लोग तो ओल्ड स्कीम में ही एग्जाम देंगे। आई होप आप लोग को मेरी बात समझ में आई है।
एंड इफ आपको मेरी क्लासेस भी ज्वाइन करनी है तो आप डिस्क्रिप्शन में मेरे नंबर दिए गए हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। जो बच्चे ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं वो ऑफलाइन आ सकते हैं। Even distance does not matter. हम लोग जूम पे पेड क्लासेस ऑनलाइन भी करवाते हैं, तो आप मेरी वो क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं एट ए नॉमिनल कॉस्ट, जो बहुत ही कम है compare to everyone. So I hope आपको मेरा मैसेज समझ में आया। बिना टाइम वेस्ट किए आप लोग अपना GROUP-2 का पढ़ाई स्टार्ट कर देगा। कुछ मत सोचो GROUP-1 के बारे में, ऑलरेडी आप लिख के आ चुके हो, अब उसका कुछ नहीं हो सकता। एंड कोई बच्चा ऐसा भी होगा जिसको लगता है कि नहीं मेरा GROUP-1 नहीं क्लियर होने वाला, मैंने अच्छे से एग्जाम नहीं लिखा या फिर मेरी प्रिपरेशन में कमी था, तो मैं उस स्टूडेंट्स के लिए बोलूंगा कि आपको भी बिना टाइम वेस्ट किए GROUP-1 का पढ़ाई फिर से स्टार्ट कर देना चाहिए। आपने जहां से पहले क्लासेस लिया था आप वहां की क्लासेस में फिर से जाके बैठिए। इफ वहां पे आई होप वैसे भी हर कोई फ्री में अलाउ करेगा आपको, एंड इफ आप वहां सेटिस्फाइड नहीं है तो फाइंड द बेस्ट ऑल्टरनेटिव जो आपको लगता है कि नहीं मुझे यहाँ पे राइट डायरेक्शन मिल सकता है। होप आपको ये मेरा मैसेज समझ में आया, आप इंप्लीमेंट करेंगे, आप लोग टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। वादा करो मुझे कि आप लोग रिजल्ट का आने तक का वेट नहीं करेंगे, हम लोग रिजल्ट का वेट नहीं करेंगे, पढ़ाई स्टार्ट कर देंगे। वी आर सीए स्टूडेंट्स, हम लोग सीए स्टूडेंट्स है, हम लोग गैप नहीं लेते, हमारे लिए छुट्टियां नहीं होती। आई होप आप सबको समझ में आया। इसी जोश के साथ नेक्स्ट डे मॉर्निंग आपको कल से लग जाना, बिकॉज जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं ऑलरेडी मोर देन 26 आवर्स आपके एग्जाम्स के हो चुके हैं, तो आपने रेस्ट अच्छा खासा ले लिया। कुछ स्टूडेंट्स को तो समझ ही नहीं आ रहा होगा कि अब और क्या करें, कल और कितना रेस्ट, तो कोई बात नहीं है, पढ़ाई में लग जाओ, जोर से लग जाओ। मैं दुआ करता हूं आप सबका रिजल्ट पॉजिटिव होगा एंड इस बार ट्रस्ट मी रिजल्ट बहुत अच्छा आने वाला है। यदि आपको लगता है कि आपका कॉस्टिंग का पेपर टफ था, थोड़ा सा ऊपर नीचे हुआ है, don't worry, you will get a abundance of step marking, क्योंकि ये इंस्टीट्यूट का ट्रेंड रहा है, जब जब पेपर थोड़ा सा ट्रेंड को छोड़ के आया है, टफनेस लेवल की तरफ आया है, तो इंस्टीट्यूट का लीनियंट चेकिंग हुआ है, वहां पे आपको स्टेप मार्किंग बहुत अच्छी मिलती है। तो टेंशन मत लो सारे के सारे बच्चों, आपका रिजल्ट पॉजिटिव होगा। एकदम दम खम के साथ GROUP-2 का पढ़ाई में स्टार्ट कर दो, ठीक है। दैट्स ऑल, धन्यवाद।